Mustard oil यानी सरसों का तेल बहुत कॉमनली प्रयोग में आने वाला तेल है। इंडिया और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ में ये बहुत ज़्यादा कॉमनली यूज़ होता है। इनफैक्ट यहाँ सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ होने वाले ऑयल्स में एक है ये। आज इस पर डिस्कशन करेंगे, काफ़ी कंट्रोवर्शियल इशू है, इसको बहुत ज़्यादा प्रोपोनेंट्स है, काफ़ी लोग हमको क्वेश्चन भी पूछते हैं, आपने सरसों के तेल के बारे में बताया नहीं, mustard oil के बारे में बताया नहीं, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट तेल है। इनफैक्ट नॉर्दर्न स्टेट्स में तो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ होने वाला ऑयल है। साउथ ईस्ट साउथ स्टेट्स में कोकोनट ऑयल ज़्यादा कंपेरेटिवली यूज़ होता है। लेकिन आ, ये ऑयल के साथ कुछ कंट्रोवर्शियल इश्यूज है जिसको आज डिस्कशन करेंगे। ये ऑयल क्या वाकई में सबसे अच्छा ऑयल है या नहीं, इसके क्या बेनिफिशियल इफेक्ट्स है उस पर भी डिस्कस करेंगे। क्या इसके नुकसानदायक या ख़राब तत्व हैं उस पर भी बात करेंगे, और क्यों ये यूएस और वेस्टर्न कंट्रीज़ में कुकिंग के लिए यूएसएफडीए अप्रूव नहीं है, यूएसएफडीए और इस तरह की संस्था इसको कुकिंग के लिए बिल्कुल रिकमेंड नहीं करती है, आज उस पर भी बात करेंगे। बेसिकली ये एक पॉपुलर cooking oil है। ब्रासिका जंसिया करके एक प्लांट होता है, मस्टर्ड प्लांट जिसे बोलते हैं, उससे ये बनता है। इसका स्पेसिफिक अरोमा और फ्लेवर रहता है। इसमें काफ़ी vitamin E, omega three fatty acids और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स, antioxidant तत्व रहते हैं, और ग्लूकोसिनोलेट्स और एरुकिक एसिड करके कुछ स्पेसिफिक कंपाउंड्स रहते हैं जो इसको बाकी ऑयल से अलग बनाते हैं। काफ़ी तरह के कुकिंग में भी इसको यूज़ किया जाता है, मेडिसिनल यूजेस भी इसके हैं, कुछ एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ भी हैं जिसके लिए इसको यूज़ किया जाता है। कुछ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन और डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स के लिए भी इसको यूज़ करते हैं। आ, पहले बात करेंगे health benefits क्या हैं। Mustard oil में बेसिकली कोलेस्ट्रॉल लेवल कुछ हद तक कम करता है, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को कुछ हद तक कम करता है, क्योंकि इसमें मोनो अनसैचुरेटेड और पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड ज़्यादा रहते हैं, तो ये कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को कम करता है, एचडीएल लेवल्स को कुछ हद तक बढ़ाता है, तो हार्ट डिजीज़ होने का चांस थोड़ा इससे कम होगा। बहुत ज़्यादा ले ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, कुछ फ़ायदा मिल सकता है। सेकेंड है एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज है, क्योंकि इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, अल्फा लिनोइक एसिड होता है, इकोसापेंटानोइक एसिड होता है, ये सारे ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स हैं जो कि chronic diseases, diabetes, skin disease, cancer वगैरह में कुछ हद तक बेनिफिशियल है। बॉडी के इन्फ्लेमेशन को कम करता है, क्रॉनिक डिजीज को कम करता है, तो इसके लिए इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ है। सूजन को एक तरह से कम करता है, इन्फ्लेमेशन जो भी है, हार्ट अटैक या इस तरह के प्रॉब्लम्स होने का एक तरह से काफ़ी इंपॉर्टेंट मार्कर होता है, तो इसको ये कम करता है। नेक्स्ट है इसमें कुछ एंटी माइक्रोबियल यानी कीटाणुनाशक प्रॉपर्टीज़ है, जो कि एक जर्नल ऑफ मेडिसिनल फूड में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था जिसने ऐसा शो किया था कि कुछ बैक्टीरिया और कुछ फंगस, खासकर बैक्टीरिया जैसे एशेरिचिया कोलाई, स्टेफाइलोकोकस ऑरियस और फंगस जैसे कैंडिडा एल्बिकेंस, इस पर इसका कुछ एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट है, इसलिए इसको अच्छा माना जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसमें कुछ एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज़ है यानी पेन किलिंग प्रॉपर्टीज़ है, जिससे जॉइंट्स का पेन और सूजन कुछ हद तक कम हो जाती है। आप इसको जॉइंट जिनको आर्थराइटिस, स्प्रेन्स, मसल स्प्रेन्स वगैरह का प्रॉब्लम है वो उसको यूज़ कर सकते हैं, मसाज के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें एलाइल आइसोथायोसाइनेट करके कंपाउंड होता है जिसके पेन रिलीविंग प्रॉपर्टीज़ होते हैं, ये पेन के लिए अच्छा माना जाता है।
इसके अलावा कुछ स्किन की डिजीज है जैसे एक्जिमा, सोरियासिस और एक्नी, उसमें भी इसको यूज़ किया जा सकता है। इसमें विटामिन ई कंटेंट ज़्यादा होता है जो कि एक antioxidants है जो कि स्किन को प्रोटेक्ट करता है फ्री रेडिकल से, और स्किन में सूजन या लाली होने का या रेडनेस होने को भी उस कुछ हद तक ये कम करता है। तो ये स्किन डिजीज़ के लिए भी अच्छा माना गया है, स्किन के लिए इसको मसाज वगैरह करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब इसके नुकसानदायक चीज़ें क्या है या नेगेटिव पॉइंट्स क्या हैं, इसमें एरुकिक एसिड करके एक मोनोअनसैचुरेटेड फैटी एसिड होता है जो कि हाई अमाउंट में अगर इसको लिया जाए तो हार्ट मसल के लिए नुकसानदायक होता है, हार्ट मसल को डैमेज कर सकता है। एनिमल स्टडीज इसके साथ अवेलेबल है लेकिन ह्यूमन स्टडीज इसके साथ नहीं हुई है। आ, इसको माना जाता है कि एरुकिक एसिड बच्चों के लिए हेल्थ के लिए और खासकर बच्चों के हार्ट के लिए ज़्यादा नुकसानदायक है, इसलिए यूनाइटेड स्टेट्स और कनाडा में इसको अप्रूवल mustard oil को या सरसों का तेल को खाना बनाने के लिए नहीं मिला है। इसमें एरुकिक एसिड होता है इसके लिए, क्योंकि ये चीज़ें नुकसानदायक है। ह्यूमन स्टडीज़ बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है जो ये शो करे कि इसमें ह्यूमंस पर कितना नुकसान है, लेकिन ये कंपाउंड ख़राब माना गया है, इसके लिए इसको वेस्टर्न कंट्रीज़ में यूज़ नहीं करते हैं। नेक्स्ट है, इसमें कुछ एलर्जिक रिएक्शंस होते हैं किसी किसी को, जैसे कि रैशेज, हाइव्स हो जाएंगे या खुजली हो जाएगी किसी को, कभी कभार लाइफ थ्रेटनिंग एलर्जिक रिएक्शन जिसमें ब्लड प्रेशर भी ड्रॉप हो सकता है, ऐसा हो सकता है। कुछ रेयर लोगों को मस्टर्ड एलर्जी होती है। नेक्स्ट है कि कुछ केसेस में इसमें लंग्स में डैमेज हो सकता है। जिन लोग को भी mustard oil जो मसाज वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं, कई बार मसाज वगैरह के दौरान इसमें जो वेपर्स बनते हैं अगर आप उसे इनहेल कर लेते हैं या श्वास की नली में चला जाता है तो श्वास की नली में सूजन डेवलप हो सकती है, नलियों में कंस्ट्रक्शन यानी सिकुड़न डेवलप हो सकती है और कई बार लंग्स में पानी भी भर सकता है जिसे पल्मोनरी एडिमा बोलते हैं। तो ये प्रॉब्लम्स हो सकती है। कुछ लोगों को जब ये स्किन पे अप्लाई करते हैं तो इससे खुजली, रेडनेस और इचिंग के प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, स्किन में ब्लिस्टर्स और पीलिंग वगैरह हो सकती है जो कि थोड़ा सा खराब माना जाता है, स्किन के लिए इरिटेशन हो सकता है इसमें। तो स्किन में हर व्यक्ति को स्किन के लिए अच्छा है ऐसा नहीं है, किसी किसी को ऐसे इरिटेशन भी हो सकती है। इसके अलावा ये थायराइड फंक्शन के साथ इंटरफेयर करता है, इसलिए इसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो उसे गोइट्रोजेंस बोलते हैं, जिनको ज़्यादा मात्रा में लेने से ये थायराइड ग्लैंड के आयोडीन अपटेक को इनहिबिट करता है, इन्हें रोकता है, जिससे व्यक्ति को हाइपोथायरॉयडिज्म हो जाता है और थायराइड हार्मोन बनना कुछ हद तक कम हो जाता है, जिसकी वजह से थायराइड ग्लैंड जितने हार्मोन्स की ज़रूरत है उतना नहीं बना पाता है। तो ये थायराइड के फंक्शनिंग के लिए अच्छा नहीं है। कुछ गैस्ट्रोइंटेस्टिनल गैस्ट्रोइंटेस्टिनल इश्यूज भी हैं कि इसको ज़्यादा मात्रा में लेने से पेट में दर्द, डायरिया, नोजिया, क्रैम्प्स हो सकता है और पेट की जो इनर लाइनिंग है उसमें सूजन या इन्फ्लेमेशन ये क्रिएट कर सकता है, आ, इसलिए ये नुकसानदायक है। जो लोग को इन्फ्लेमेटरी बाउल डिजीज़ है, जो कि पेट की या आंतों की एक बीमारी जिसमें आंतों में सूजन हो जाता है, वो बीमारी वाले पेशेंट्स अगर इसको ज़्यादा मात्रा में लेते हैं तो उस उनको सिम्टम्स बढ़ सकते हैं, उनको तकलीफ हो सकती है। नेक्स्ट है कि इसमें कुछ चांसेस स्किन कैंसर के बढ़ने का भी होता है। अगर आप mustard oil या इसकी मालिश करके अगर आप धूप में निकलते हैं तो स्किन में सनलाइट का एक्सपोजर होने पे कैंसर बनाने वाले प्रोडक्ट्स ज़्यादा बनते हैं। एक्चुअल में इसमें सोरालेंस करके एक सब्सटेंस होता है जो कि सनलाइट के हार्मफुल इफेक्ट को स्किन में बहुत ज़्यादा बढ़ा जाता है। खासकर जो लोग फेयर स्किन है या गोरे लोग हैं उनको अगर ये लगाकर धूप में निकलते हैं तो कैंसर होने का चांस कई गुना बढ़ जाता है। तो इसको धूप में लगा के बाहर निकलना नहीं चाहिए क्योंकि इसमें कैंसर होने का चांस बढ़ सकता है, स्किन कैंसर होने का चांस। तो बेसिकली mustard oil के कुछ benefits है कि कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को कम करता है, इन्फ्लेमेशन को कम करता है और बाकी ऑयल्स में कुछ बेनिफिशियल इफेक्ट्स भी हैं। लेकिन एरुकिक एसिड का कंटेंट ज़्यादा है, इसलिए यूएस और कनाडा में ये बैंड है या नहीं यूज़ होता है। कुकिंग के लिए, मसाज के लिए यूज़ कर सकते हैं। बाकी कुछ और प्रॉपर्टीज़ भी है जो कि बहुत अच्छी नहीं भी हैं, इरिटेशन कर सकता है, इन्फ्लेमेशन कर सकता है, कैंसर का रिस्क भी बढ़ा सकता है, जीआई इंटॉलरेंस भी कर सकता है, पेट के इन्फ्लेमेशन को बढ़ा भी सकता है। तो इसलिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट नहीं है। तो हालांकि हमारे इंडिया में काफ़ी लोग इसको सपोर्ट करते हैं, इसको सबसे बेस्ट ऑयल मानते हैं, सबसे ज़्यादा इसको यूज़ भी करते हैं। लेकिन मेरा सजेशन ये है, मैं ज़्यादातर जो ऑयल्स रिकमेंड करता हूँ, ऑलिव ऑयल आप यूज़ कर सकते हैं, एवोकाडो ऑयल यूज़ कर सकते हैं, राइस ब्रान ऑयल यूज़ कर सकते हैं, सफोला फ्लावर का ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ये चार पांच ऑयल्स हैं जिनके साथ थोड़ा ज़्यादा बेटर डेटा अवेलेबल है, जो आ, इन, जिसकी वजह से इनको ज़्यादा रिकमेंड किया जा सकता है। खासकर अगर किसी को हार्ट का प्रॉब्लम है या कोलेस्ट्रॉल रिलेटेड प्रॉब्लम है, जो कुकिंग के लिए स्पेसिफिक ऑयल अगर चाहते हैं तो ये ऑयल्स को ज़्यादा प्रेफर कर सकते हैं। mustard oil पर्सनली मैं भी बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि इसमें जो बेनिफिशियल प्रॉपर्टीज़ है वो बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्शियल है, ख़राब वाली प्रॉपर्टीज़ है वो काफ़ी ज़्यादा हैं और काफ़ी ऐसे प्रोडक्ट्स हैं या ऐसे पदार्थ हैं जो कुछ सिग्निफिकेंट बेनिफिट कर सकते हैं, जो कि कभी कभार डेंजरस भी हो सकता है, खासकर बच्चों के हार्ट के लिए ज़्यादा डेंजरस हो सकता है क्योंकि इसमें एरुकिक एसिड है जो कि बाकी ऑयल्स में नहीं होता है। तो इसलिए मैं बहुत ज़्यादा इसे रिकमेंड नहीं करता हूँ। ऑब्वियसली जो लोग इसको सपोर्ट करते हैं वो बुरा बोलेंगे या इस वीडियो को बायस्ड हो बोलेंगे, क्रिटिसाइज़ करेंगे, वो अलग चीज़ है। लेकिन जो फैक्ट्स हैं वो फैक्ट्स हैं, हर एक को जानना ज़रूरी है कि, कि इस चीज़ की क्या अच्छाई है क्या बुराई है। फाइनल डिसीजन आपका है कि आप उसको यूज़ करना चाहें या नहीं करना चाहे, वो आपका चॉइस है, पर मैं सच इसे बहुत ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता हूँ। तो आज के टॉपिक में हमने mustard oil के बारे में बात की, यानी सरसों के तेल के बारे में बात की, जो कि सबसे कॉमनली यूज़ होने वाला इंडिया में ऑयल माना जाता है। मेरे हिसाब से मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू बहुत अच्छा ऑयल नहीं है कुकिंग के लिए, मसाज वगैरह करने के लिए भी बहुत अच्छा ऑयल नहीं है, क्योंकि मसाज वगैरह करने के बाद भी अगर स्किन कैंसर का चांस बढ़ जाए या स्किन में इरिटेशन हो जाए तो बहुत अच्छा नहीं माना जाएगा। तो इसलिए आ, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा ऑयल ओवरऑल नहीं है। अगर आप चाहें तो इससे बेटर ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल है, आप उनको यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है पेशेंट के लिए। यदि इस टॉपिक को संबंधित आपकी कोई कमेंट्स, क्वेरीज, सजेशंस है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। जब भी हम कोई नया टॉपिक अपलोड करते हैं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाता है, आप उस टॉपिक को तुरंत देख सकते हैं। और जब भी हम कोई यूट्यूब लाइव सेशंस भी करते हैं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाता है। जो लोग हमारे चैनल पर बहुत सारे वीडियोज़ या डिटेल्स ढूँढने में उन्हें दिक्कत आती है कि उनके मतलब के या यूज़फुल टॉपिक्स कहाँ हैं, तो उनके लिए हमने सारे चैनल के टॉपिक्स को प्लेलिस्ट में डिवाइड किया है, जैसे BP, sugar, cholesterol, heart attack, heart failure, सबके प्लेलिस्ट बनाए हुए हैं। स्पेसिफिक प्लेलिस्ट पर आप जाएंगे तो आपको ज़्यादा यूज़फुल कंटेंट मिलेगा, जिनको आप रेगुलर बेस पर अगर यूज़ करेंगे तो आपको टॉपिक ढूंढने की मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और आपको आपके मतलब का टॉपिक बिना ढूंढे मिल जाएगा। इसके अलावा जो हमारे चैनल पे सारे टॉपिक्स को बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं देखना चाहते, उनको लगता है कि यार शॉर्ट में एक आध मिनट में बता के ख़त्म करो, पूरा डिटेल नहीं जानना, तो उनके लिए रेगुलर बेस पे हम यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं, जिसमें सारे टॉपिक का वन मिनट में इंपॉर्टेंट फीचर्स या ब्रीफ समरी हम आपको देते हैं, तो वो आप उनका बेनिफिट ले सकते हैं। और ये सारे टॉपिक्स को हम फेसबुक और इंस्टाग्राम रील्स पर भी अपलोड कर रहे हैं, तो आप वहाँ पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं। और इन टॉपिक्स को आप healthtips की तरह या हेल्थ रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तरह अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। Thank you.